इस वीडियो में हम बताएंगे कि jio POS Plus के new version one point zero point seven से jio POS Plus के एक new retailer I D create कैसे करेंगे और इनमें कौन कौन सी डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होगी, इसकी कंप्लीट जानकारी स्टेप बाय स्टेप देंगे। तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल में कर दीजिए लेटेस्ट वीडियो इसी तरह के सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए बिना टाइम गवाए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये jio POS Plus के न्यू वर्जन है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है one point zero point seven. तो इस jio POS Plus को हम यहाँ पर यूजर आईडी और यहाँ पासवर्ड डाल के लॉगिन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर मेरा Jio P O S Plus successfully login हो चुका है, new version Jio P O S Plus. अगर आपको jio POS Plus के न्यू वर्जन को लॉगिन करने में कोई भी अगर परेशानी होती है तो वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर दिया हुआ है, उस वीडियो को आप देख के उसका प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं और jio POS Plus के new version one point zero point seven को आप सक्सेसफुली लॉगिन कर सकते हैं। Jio POS Plus के new retailer ID create करने के लिए आपको यहाँ थ्री लाइन पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे आना है और यहाँ पर आपको यूटिलिटीज़ पर क्लिक करना है। यूटिलिटीज़ पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आपको एक new retailer ID create करने के लिए आपको सिंपली यहाँ ऐड यूजर पर क्लिक करना है। ऐड यूजर पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। जिसका आप jio POS Plus के retailer I D create कर रहे हैं वो अगर फीमेल या मेल है तो इसका आपको जेंडर सेलेक्ट करना है। तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अगर मेल है तो आपको मिस्टर सेलेक्ट करना है, अगर फीमेल है तो मिसेस पर क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ मिस्टर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिक ही मेल आ जाएगा। अगर आप मिसेस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ फीमेल आ जाएगा। तो इस तरह से आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर उसका फर्स्ट नेम डालना है। उसके बाद अगर यहाँ पर उसका लास्ट नेम है तो यहाँ पर लास्ट नेम डाल सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे ही इसको खाली छोड़ सकते हैं। यहाँ पर स्टार मार्क दिया हुआ नहीं है, जो जो स्टार मार्क दिया हुआ है उस सबको आपको भरना है। उसके बाद यहाँ पर लास्ट नेम डालना है। उसके बाद यहाँ पर उसका मोबाइल नंबर डालना है, jio का ही यहाँ पर उसका मोबाइल नंबर डालना है। जब भी लॉगिन करेगा तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद अगर आप इसका अल्टरनेट मोबाइल नंबर डालना चाहते हैं तो यहाँ पर डाल सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे ही इसको खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर उसका एक ईमेल आईडी डालना है। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करके उसका डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। कैलेंडर से जितने भी उसका डेट ऑफ बर्थ है उसको आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करके इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर उसका भाषा सेलेक्ट करना है कि वो jio POS Plus को किस भाषा में यूज करना चाहता है, तो यहाँ पर आपको भाषा सेलेक्ट करना है। अगर हिंदी में यूज करना चाहता है तो हिंदी सेलेक्ट करना है, नहीं तो आपको इंग्लिश सेलेक्ट रहने देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करके आपको सेलेक्ट करना है कि वो एस एम एस के थ्रू यूज़र आईडी और पासवर्ड चाहता है या ईमेल के थ्रू, तो आपको यहाँ पर दोनों ही सेलेक्ट रहने देना है। तो चलिए हम यहाँ दोनों सेलेक्ट रहने देते हैं। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर यूज़र टाइप पर क्लिक करना है और यूज़र टाइप आपको सेलेक्ट करना है कि आपको कैशियर सेलेक्ट करना है या सुपरवाइज़र।
तो यहाँ पर आपको सुपरवाइज़र सेलेक्ट करना है। उसके बाद यूज़र रोल टाइप पर आपको सेलेक्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक सेलेक्ट करना है कि आपको एजेंट को जो यूज़र मतलब रिचार्ज करने वाला बनाएंगे कि आप जो सेल मतलब आपका सिम एक्टिवेशन करने वाला बनाएंगे। अगर आप दोनों बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर सेल्स एजेंट पर क्लिक करेंगे तो वो आप दोनों ही काम कर सकते हैं, मतलब वो दोनों ही आपका काम कर सकता है, वो रिचार्ज भी कर सकता है और सिम भी एक्टिवेशन कर सकता है। तो यहाँ पर आपको सिंपली यहाँ सेल एजेंट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर आईडी टाइप पर क्लिक करना है, यहाँ पर सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको आईडी में आधार कार्ड सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर आधार कार्ड का नंबर डाल देना है। उसके बाद नीचे आना है। उसके बाद आईडी प्रूफ टाइप पर आपको सिंपली यहाँ पर फिर से आधार कार्ड सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आधार कार्ड का नंबर डाल देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हम सब कुछ भर दिए हैं, तो आपको भी कुछ इस तरह से सब कुछ भर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सिंपली सेव के बटन पर क्लिक करना है। सेव के बटन पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका जो रिटेलर का यूज़र आईडी और पासवर्ड है वो सक्सेसफुली उसके मोबाइल पर चला जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सक्सेसफुली रिटेलर के मोबाइल पर यूज़र आईडी और पासवर्ड भेज दिया है। अगर आप देखना चाहते हैं कि जो आप रिटेलर आईडी क्रिएट किए हैं वो सक्सेसफुली क्रिएट हुआ है कि नहीं हुआ है, तो उसको देखने के लिए आपको सिंपली यहाँ मैनेज यूज़र पर क्लिक करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमने यूज़र आईडी क्रिएट किए हैं जिसके नाम पर वो नाम यहाँ पर शो होने लगा है। अगर आप इस पर कोई भी मॉडिफाई करना चाहते हैं, चेंजेस करना चाहते हैं, तो आपको सिंपली यहाँ पेंसिल के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ से उसका मोबाइल नंबर भी चेंज कर सकते हैं और ईमेल आईडी भी चेंज कर सकते हैं। और आपको यूज़र टाइप में भी आप यहाँ पर चेंजेस कर सकते हैं कि रिचार्ज वाला सिर्फ बनाना है या सिम बेचने वाला या सभी मतलब काम कर सकता है वो आपको बनाना है। उसके बाद ये करने के बाद आपको यहाँ सिंपली सेव पर क्लिक करेंगे तो आपका सक्सेसफुली चेंजेस हो जाएगा। आप जो भी यहाँ पर चेंज करेंगे वो आपका सक्सेसफुली चेंज हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर सक्सेसफुली डिटेल्स अपलोडेड हो चुका है। तो इस तरह से आप एक new retailer ID create कर सकते हैं। आप जो अभी रिटेलर क्रिएट किए हैं उसके मोबाइल पर यूज़र आईडी और पासवर्ड साथ ही साथ चला जाएगा।
इस retailer
आईडी से वो अपना काम नहीं कर सकता है। आपके jio POS Plus में जो बैलेंस रहेगा वही बैलेंस उसका भी POS Plus में शो होगा। आपके आप जो सिम एक्टिवेशन करेंगे, जो आपका कमीशन चार्ज कटेगा या कमीशन ऐड होगा तो उसमें भी उसका ऐड होगा, चार्ज कटेगा। मतलब सारा मतलब दोनों ही एक साथ लिंक किया हुआ रहेगा। जो आप करेंगे वो उसका में शो होगा, जो वो काम करेगा वो आपका में शो होगा। तो ये नहीं है कि आप एक new retailer ID create कर दिए हैं वो अपना jio POS Plus में बैलेंस ऐड कर सकता है, सिम एक्टिवेशन कर सकता है। नहीं, आप ही बैलेंस ऐड करेंगे उसी को वो यूज कर सकता है। तो ये अगर आपका दुकान अगर दूसरे जगह में है, मतलब आपका दो तीन को दुकान है और आपका एक ही jio POS plus retailer I D है, तो आप एक ही jio POS Plus के रिटेलर आईडी को तीनों दुकान में आप यूज कर सकते हैं। इस तरह से आप रिटेलर आईडी क्रिएट करके। अगर आप लोग नहीं जानते हैं कि इसका यूज़र आईडी और पासवर्ड क्रिएट होने के बाद jio POS Plus में फर्स्ट टाइम लॉगिन कैसे करेंगे, तो हमें नीचे कमेंट करके बताइए, हम आपकी पूरी मदद करेंगे।
और हमारी ये वीडियो कैसा लगा हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। और jio POS Plus से रिलेटेड अगर कोई भी जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट करना ना भूलें, हम आपकी पूरी मदद करेंगे। और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल में कर दीजिए लेटेस्ट वीडियो इसी तरह के सबसे पहले देखने के लिए।